वीडियो शुरू करने से पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मैं कोई डॉक्टर नहीं हूं और मैं एक खुद एक किडनी पेशेंट हूं और जो भी मैं आपको बताऊंगा वो बिल्कुल सही होगा, आप बिल्कुल प्रमाणिक जानकारी होगी, उसमें कोई बनावटी बात नहीं छुपी होगी। ये एकदम पूरा फैक्ट है क्योंकि मैं भी इस लाइन से गुजरा हूँ और गुजर रहा हूँ, तो जितना अच्छा मुझे अपना एक्सपीरियंस है, अपनी इस जर्नी का एक्सपीरियंस है, मैं उसी से आपको सारी बातें बताऊँगा। तो चलिए आते हैं मुद्दे पे। और आप लोगों के काफ़ी समय से मेरे पास कमेंट आ रहे थे, काफ़ी दिनों से मैं देख रहा था कि बहुत से लोग जानना चाहते हैं dr biswaroop roy chaudhury के ट्रीटमेंट के बारे में। काफ़ी कमेंट किए मेरे पास कि सर प्लीज़ बताइए इसकी सच्चाई क्या है, क्या ऐसे तीन ईंटें लगा करके डायलिसिस हो सकता है, क्या बाथ टब में, गर्म पानी के बाथ टब में बैठने से क्या कुछ डायलिसिस हो सकता है, कुछ बेनिफिट हो सकता है, या जो dr biswaroop roy chaudhury हैं उनकी dip diet के बारे में बताइए। तो चलिए आज हम इसके सारे पहलुओं के बारे में सही से चर्चा करेंगे और मैं आशा करूंगा कि इस वीडियो से आपको काफ़ी लाभ होगा। और पहले तो मैं ये बता दूं, क्योंकि देखिए बहुत बड़े आदमी हैं, छोटे-मोटे आदमी नहीं हैं, और उनके ऊपर जो मैं इनके दावे की वीडियो बनाऊंगा तो मैं अपने एक्सपीरियंस से बताऊंगा, क्योंकि मैं भी किडनी फेलियर पेशेंट हूं और इस लाइन से गुजरा हूं, तो मैं बहुत अच्छे से जानता हूं और गुजर रहा हूं अभी भी। तो जो भी बताऊंगा पहले बता दिया, सच बताऊंगा। और अगर आप लोग गाली वगैरह देते हैं या कुछ देते हैं तो प्लीज़ पहले वीडियो देख लीजिएगा, उसके बाद ही अपनी प्रतिक्रिया मुझको दीजिएगा। तो चलिए वीडियो पे बने रहिएगा और मैं जो भी बताऊंगा आपको बिल्कुल सही बताऊंगा। इसमें ना ही तो मेरा कोई बेनिफिट होने वाला है, ना ही मैं किसी के लिए ये कर रहा हूँ, ये सिर्फ मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूँ, क्योंकि आप लोग मेरे से काफ़ी दिनों से रिक्वेस्ट कर रहे थे। तो चलिए ज़्यादा टाइम बर्बाद ना करते हुए अभी शुरू करते हैं।
कोई भी अगर ऐसा इंसान दिखता है जो बोल रहा है मैं डायलिसिस के लिए जा रहा हूँ या मुझे किडनी ट्रांसप्लांट पढ़ना, करना है, तो उन्हें ये बुक ज़रूर दे दीजिए, इसके अंदर सोल्यूशन है। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस दिवाली तक दुनिया या इस, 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 इस साल तक डायलिसिस और किडनी फेलियर या, अ, ट्रांसप्लांट जैसे शब्द जो हैं वो उतने ही ऑब्सोलीट हो जाएंगे जितने की, अ, मोबाइल के आने के बाद पेजर ऑब्सोलीट हो गया है। तो ये नाम हम बोलेंगे, डायलिसिस पे लोग जाया करते थे, किडनी ट्रांसप्लांट हुआ करता था, ये सब चीज़ें पास की हो जाएंगी। यही हमारी इच्छा है, ये हमारी इस उम्मीद पे हम काम कर रहे हैं।
तो जैसा अभी आपने सुना कि dr biswaroop roy chaudhury क्या बता रहे थे, अगर ऐसा होता है, ये डायलिसिस अगर पुराने ज़माने की बात हो जाती है, ट्रांसप्लांट पुराने ज़माने की बात हो जाती है, तो सही में बहुत अच्छा होगा और मैं भी इसका पूरा समर्थन करता हूँ। और ऐसा हो जाए तो कितना अच्छा हो। जैसे कि dr biswaroop roy chaudhury ने अभी कहा, जैसे आपने क्लिप देखा, उन्होंने कहा कि डायलिसिस जो है वो पुराने ज़माने की बात हो जाएगी, जैसे कि पेजर रिप्लेस हो गए मोबाइल से, वैसे ही डायलिसिस और ट्रांसप्लांट भी रिप्लेस हो जाएंगे। तो अच्छा है, अगर ऐसा होता है तो ये बहुत अच्छी बात है। अगर ऐसा हो जाए तो वास्तव में किडनी पेशेंट के लिए एक नया उजाला, नया सवेरा उनके लिए आएगा और वो अपनी ज़िंदगी को बहुत अच्छे से जी पाएंगे। तो चलो अभी आगे इनका वीडियो देखते हैं और फिर इनके जो भी, जो भी इन्होंने ट्रीटमेंट बताए हैं उनके बारे में बात करेंगे।
अगर आप डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर बोलता है कि आपको डायलिसिस के लिए जाना पड़ेगा। जैसे ही वो बोले तो आपको क्या करना है, आपको ईंट उठा लेना है, एक नहीं छह ईंट उठाना है, छह, और छह ईंट उठा के आपको वही करना जो हमारे पेशेंट करते हैं। आप देखिए यहाँ पे ये जो छह ईंट, तीन ईंट इधर तीन ईंट उधर, ये ईशिंदर प्रीत कौर का ये फोटो है, फरीदकोट की रहने वाली हैं। वो दो हफ्ते में दो डायलिसिस करती थी, पीजीआई से प्रिस्क्राइब था, पीजीआई चंडीगढ़ से। तो परेशान होकर फिर वो हमारे पास आई, तो वो dip diet जो आपको ऑलरेडी पता है, प्लस हमने उनको बोला कि आप छह ईंट कहीं से भी ले लो जो मुफ्त में मिलता है, और अपने पलंग के ऊपर नीचे लगा लो जिस तरह से ये है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, जब आप छह ईंट इस तरह से लगाएंगे, that causes डायलिसिस।
जैसा कि अभी आपने देखा कि डॉक्टर साहब बता रहे थे कि आपको जब भी कोई डॉक्टर डायलिसिस के लिए बोले तो आपको तीन ईंटें छः ईंटें उठा लेनी है, तीन तीन करके छः ईंटें उठा लेनी है। और जो आपका तख्ता है जिस पे आप लेटते हैं तो तीन ईंटें आपको अपनी पैर की तरफ इस वाली टांग पे और तीन ईंटें पैर के उस वाली टांग पे लगा लेनी है। तो इससे होगा क्या कि आपकी बॉडी टेन डिग्री ऐसे टिल्ड हो जाएगी, आपका सर टेन डिग्री नीचे आ जाएगा और आपकी टांगें टेन डिग्री ऊपर चली जाएंगी। तो और कह रहे हैं कि डायलिसिस शुरू हो जाएगा। तो क्या ऐसे डायलिसिस शुरू हो सकता है? तो देखिए फ्रेंड, जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है मैं उस पर बात करूँगा, मुझे किसी को भी गलत साबित नहीं करना है, जो ट्रू है वो मैं बताने की कोशिश करूँगा, क्योंकि मैं भी एक किडनी फेलियर पेशेंट हूँ। तो देखिए, जब भी हम ऐसे टेन डिग्री टिल्ड करके कब लेटाया जाता है पेशेंट को, जब उसका ब्लड प्रेशर लो हो जाता है। जब किडनी फेलियर पेशेंट का जब भी आप देख लेंगे, जब भी उसका डायलिसिस पे बंदा होगा, उसका डायलिसिस चल रहा होगा, अगर बाई चांस उसका बीपी कम आने लग जाता है तो टेक्नीशियन क्या करते हैं कि उसका जो टांगें होती हैं वो ऊपर करवा देते हैं और उसका सर नीचे हो जाता है। तो ऐसे टिल्ड हो जाता है, वो ऐसे टिल्ड हो जाता है और एक एंगल बन जाता है। उस एंगल में उसका सर नीचे हो जाता है, टांगें ऊपर हो जाती हैं। जो आपका ब्लड का फ्लो होगा वो आपके सर की तरफ ज़्यादा जा रहा होगा। जब ब्लड का फ्लो सर की तरफ ज़्यादा जाएगा, ये पेट से होते हुए सर की तरफ ज़्यादा जाएगा, तो सर में जो ब्लड जाने की वजह से ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन आपके सर में पहुंचेगा और ज़्यादा से ज़्यादा आपको बेटर फील होगा, क्योंकि ऑक्सीजन ज़्यादा आपके माइंड तक पहुंच रहा है। और माइंड ही जो होता है जो आपको पूरी बॉडी के अंदर सारे फंक्शन जो आपकी माइंड से ही ऑपरेट होते हैं, तो जितना ज़्यादा ऑक्सीजन आपके, आपके माइंड की तरफ जाएगा उतना अच्छा आपका माइंड को फील होगा और आपको अच्छा भी लगेगा और आपको थोड़ा ऐसा लगेगा कि मैं अभी ठीक हूँ, मैं मतलब आपको थोड़ा अच्छा लगेगा, इतना है। क्योंकि मेरा भी कभी जब बीपी लो हो जाता है घर पे, क्योंकि मेरा बीपी जो है वो 120, 130 इस ऐसा ही रहता है। कभी-कभी ब्लड प्रेशर मेरा 100 से भी नीचे चला जाता है, 80 के आसपास आ जाता है। तब डॉक्टर भी जब भी मैं कभी एडमिट हुआ हूँ अस्पताल में, या बाई चांस कभी मेरा बहुत पहले जैसे बीच में जब किडनी ख़राब होती है तब कभी कभार जब मैंने डायलिसिस सेंटर में देखा है, उनका जब डायलिसिस हुआ है तो उनको टांगे ऊपर करके लिटा दिया जाता है, ताकि उनको इसी पोजीशन में लेटाया जाता है जो डॉक्टर बता रहे हैं। तो इस पोजीशन में जाने से होता क्या है कि उनके माइंड की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड जाने लग जाता है और जिसकी वजह से जो पेशेंट होता है उसको वॉमिटिंग, जब बीपी जब कम हो जाता है तो उसको वॉमिटिंग होने लग जाती है और उसको बहुत ज़्यादा चक्कर से आने लग जाते हैं और उसको अच्छा फील नहीं होता है। तो जितना ज़्यादा ब्लड माइंड की तरफ जाता है तो पेशेंट को उतना अच्छा फील होने लग जाता है और उसका ब्लड प्रेशर जो होता है वो धीरे-धीरे स्टेबल हो जाता है। और डायलिसिस पे टेक्नीशियन क्या करते हैं कि जो उसका यूएफ होता है उसको बंद कर दिया जाता है, जिसको आम भाषा में बोला जाता है कि पानी उसका जो बॉडी से निकल रहा होता है, जो फिल्ट्रेशन चल रहा होता है, उसको स्टॉप कर दिया जाता है और टांगें ऊपर कर दी जाती हैं, टेन डिग्री टिल्ट कर दी जाती हैं, सर नीचे कर दिया जाता है। तो ऐसे उसके सर की तरफ ब्लड ज़्यादा जाने लग जाता है। अब डायलिसिस इस पर होता है तो ये कहना पॉसिबल नहीं होगा, ये डायलिसिस इससे नहीं होता है फ्रेंड। डायलिसिस होने का मतलब क्या होता है कि आपका ब्लड का फिल्ट्रेशन होना। आपकी किडनी जब अच्छे से ब्लड को फिल्टर कर रही होती है तब डायलिसिस आपका हो रहा होता है, तब जाके आपको यूरिन भी अच्छी क्वांटिटी में आता है और आपके ब्लड में से जितने भी वेस्ट मटेरियल हैं वो सारे निकल जाते हैं और जो आपकी किडनी होती है वो सारे हार्मोन का बैलेंस भी कर पाती है, क्योंकि आपकी किडनी से ही आपका जो ब्लड का डायलिसिस हो सकता है या आपको कृत्रिम डायलिसिस मशीन से ही आपका डायलिसिस होता है। लेकिन ऐसे करने से जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है इस बीमारी का, जहाँ तक मैंने एक्सपीरियंस लिया है, ये टांगें जब भी ऊपर करी जाती हैं टेन डिग्री, जब पेशेंट अनकॉन्शियस होने वाला होता है, उसका ब्लड प्रेशर बिल्कुल लो हो चुका होता है और उसके बीपी को नॉर्मलाइज करने के लिए और पेशेंट को स्टेबल रखने के लिए उसको ऐसे टेन डिग्री टिल्ड कर दिया जाता है।
बजाज चेतक हुआ करता था और जब पेट्रोल खत्म हो जाता था तो हम क्या करते थे, उसको थोड़ा टिल्ट कर लेते थे। ये जो टिल्ट आप देख रहे हैं, ये टिल्ट हुआ तो वो फिर चलने लगता था। वो क्या हुआ? That is the force of gravity. जो बचा खुचा पेट्रोल किसी कोने में पड़ा था उस पेट्रोल टैंक के, वो बचा खुचा पेट्रोल आपने जब उसको हिलाया, वो सीधे वो इंजन में गया और उसको एक्सेस कर पाए आप। एंड इसमें आपने लॉ ऑफ ग्रेविटी यूज किया, ग्रेविटी है तो वो वहां गया और उससे आपने कम से कम अपने नेक्स्ट पेट्रोल पंप तक तो पहुंच ही गए। ठीक उसी तरह से हमने यहाँ पे क्या किया, postural medicine क्या होता है, इट इज दुनिया का जो सबसे ज्यादा अवेलेबल बड़ा सबसे ज्यादा फोर्स है, that is a force of gravity. Gravity एक ऐसा फोर्स है जो हर जगह अवेलेबल है। रेगिस्तान में मिल जाएगा, जंगल में मिल जाएगा, समुद्र के बीच में मिल जाएगा, अमीर को मिल जाएगा, गरीब को मिल जाएगा, वो कभी खत्म नहीं होने वाला। तो आप देखिए, अगर किसी भी इंसान की बॉडी को हम 10 डिग्री पे ऐसे टिल्ट करते हैं, जैसे अभी देखा आपने, इसमें टिल्ट करते ही क्या होता है कि उनके बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन को जिस तरह से हाँ, ब्लड पैर से पेट की तरफ ऊपर की तरफ आने लगता है और इससे बॉडी में कुछ बदलाव आते हैं, कुछ तरह के केमिकल्स हार्मोन्स कम होने लगते हैं, कुछ तरह के और केमिकल्स बढ़ने लगते हैं। As a result of that body का ब्लड प्रेशर कम होने लगता है। As a result of that body का यूरिन आउटपुट बढ़ने लगता है। As a result of that body का जो excess sodium, excess potassium, excess urea, creatinine clearance, ये सब बढ़ने लगता है। और इन्हीं चीजों को बोलते हैं डायलिसिस। डायलिसिस यही होता है।
तो देखा आपने अभी डॉक्टर ने क्या बताया कि जब पहले स्कूटर हुआ करते थे बजाज बजाज चेतक और वो बंद हो जाया करते थे सडनली, तो उसको ऐसे झुकाया करते थे, टिल्ट किया कर, करते थे उसको एक तरफ, और जब उस पर किक मारी जाती थी तो वो चालू हो जाया करते थे। तो ऐसे ही वो जो बता रहे हैं वो टेन डिग्री ऐसे टांगे ऊपर करके और सर नीचे करके लेट जाने से फ्रेंड यही होता है जो मैंने बताया आपको। जब पेशेंट का ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा लो हो रखा होता है, हाई ब्लड प्रेशर में ऐसे नहीं किया जाता है। अगर हाई ब्लड प्रेशर में उसको आप ऐसे टेन डिग्री टिल्ट कर देंगे, उसकी टांगें ऊपर कर देंगे, सर नीचे कर देंगे, तो और ज़्यादा उसका जो ब्लड का प्रेशर होगा उससे उसको ज़्यादा ब्लड उसके माइंड में जाएगा और उसका बीपी और ज़्यादा हाई हो जाएगा और उसके सर में दर्द होने लगेगा। और जैसे उन्होंने बताया कि जब स्कूटर को ऐसे टिल्ट कर देते थे, टेढ़ा कर देते थे, तो वो चालू हो जाता था। ऐसी सेम बॉडी की तरह होता है और ऐसे करके जब उसको टिल्ट कर देते हैं लॉ ऑफ ग्रेविटी की वजह से, तो वो उसमें डायलिसिस शुरू हो जाता है, या वो बताना चाहते हैं कि उसमें नई ऊर्जा और नई शक्ति आ जाती है। तो नई ऊर्जा नई शक्ति आने का कारण ही यही है कि देखिए आप के ब्लड में ऑक्सीजन होता है, ब्लड ही आपका जो ऑक्सीजन होता है उसको आपके सारे ऑर्गन तक पहुंचाता है। और जब बीपी लो हो जाता है तब जो पेशेंट, जो किडनी फेलियर पेशेंट होता है, उसकी बॉडी में ऑक्सीजन अच्छे से पहुंच नहीं पा रहा होता है उसके माइंड तक, और जिसकी वजह से उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होने लगती हैं, उसको वॉमिटिंग होने लग जाती है और उसको बहुत ज़्यादा दिक्कतें होने लग जाती हैं। तब उसको ऐसे लेटाया जाता है, जैसे डॉक्टर ने बताया है, सेम ऐसे तीन ईंटें नीचे लगा के, तीन ईंटें इधर लगा के और ऐसे टिल्ट कर दिया जाता है, उसको टांगे ऊपर कर दी जाती हैं और सर ऐसे नीचे कर दिया जाता है। तो ऐसे करके उसके सर में ऑक्सीजन ज़्यादा जाने लग जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड उसके दिमाग में पहुंच रहा होता है, ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड उसके दिमाग की तरफ जा रहा होता है, जिसकी वजह से उसके दिमाग को बहुत ज़्यादा मात्रा में ऑक्सीजन मिल रहा होता है, तो उसको अच्छा फील होने लगता है और उसको सही लगने लगता है और उसका जो ब्लड प्रेशर है वो भी धीरे धीरे करके नॉर्मलाइज आ जाता है। तो मेरे एक्सपीरियंस से जहाँ तक अभी तक मैं गुजरा हूँ बचपन से लेकर अभी तक, तो मैंने अभी तक अपनी जर्नी में यह देखा है, मैंने ऐसे टिल्ड लेट करके डायलिसिस कभी हुआ हो तो मैंने अभी तक ऐसा ना तो देखा है ना ऐसा सुना है। अगर ऐसा होता है तो फिर तो ये बहुत अच्छी बात है, और ऐसा होता होगा तो शायद बहुत लोगों की अभी तक किडनी ठीक हो जानी चाहिए थी, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट वर्क करने लग जानी चाहिए थी, क्योंकि डायलिसिस उनका घर में ही हो जा रहा है। तो ये डायलिसिस सेंटर तो अभी तक काफ़ी हद तक बंद हो गए होते, लेकिन नहीं बंद हो रहे, ये तो दिन ब दिन खुलते ही जा रहे हैं। गवर्नमेंट भी आजकल डायलिसिस फ्री करती चली जा रही है। आजकल तो यू उत्तर प्रदेश चले जाओ, एमपी चले जाओ, दिल्ली चले जाओ, चंडीगढ़ चले जाओ, अब कहीं भी चले जाओ, अब डायलिसिस हर जगह फ्री होते जा रहे हैं। तो फ्रेंड ऐसे करने से डायलिसिस कभी नहीं होता है। समझ गए होंगे आप मैं क्या कहना चाहता हूँ।
और बाकी अगर किसी को आराम पड़ा हो ऐसे करने से तो प्लीज़ वो बताए, उसकी किडनी अगर ठीक हुई हो तो प्लीज़ वो मुझको बताए और ऐसे वीडियो में बताए। अगर आप कमेंट भी करेंगे, अगर कोई ऐसा पेशेंट है, अगर वो ऐसे करने से ठीक हुआ है, जो dr biswaroop roy chaudhury का वाटर टैंक वाला जो दावा है जिसमें कि 40 डिग्री सेल्सियस गर्म पानी में आपको बैठना है, गर्दन तक पानी रहना चाहिए और उससे आपका डायलिसिस शुरू हो जाता है और आपका वेट कम होने लग जाता है। तो इसमें कितनी सच्चाई है इसको मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा। मेरे पास एक मैट है जिसका टेम्परेचर आप 50 डिग्री से ऊपर तक कर सकते हैं और वो मैट पे भी टेम्परेचर बराबर उतना ही बना रहता है और उससे आपकी बॉडी का टेम्परेचर भी बढ़ने लग जाता है, क्योंकि उस मैट पे लेटने से आपकी जो पीछे का हिस्सा होता है बॉडी का, जहाँ पे पीठ वाला हिस्सा होता है, वो पूरा गर्म होने लग जाता है और जो टेम्परेचर होता है बॉडी का वो भी बढ़ने लग जाता है। तो मैं उस पर आपको ये करके दिखाऊंगा पूरा लाइव और इससे क्या बेनिफिट होता है और मैं इसको क्यों करता हूँ और मैंने ये बेल्ट क्यों लिया हुआ है, क्योंकि ये जो dr biswaroop roy chaudhury का जो दावा है वाटर टैंक वाला, सेम ये इसी से मैच खाता है। तो टैंक तो मेरे पास नहीं है क्योंकि वो टैंक बहुत कॉस्टली आता है और मैं इतना अमीर नहीं हूँ कि मैं इतना महंगा टैंक खरीद सकूँ। और क्योंकि अगर मैं 40 डिग्री तापमान वाला पानी भी मान लो भर के रखता हूँ किसी टैंक पे और पूरा उसमें बैठता हूँ गर्दन तक, तो फिर एंड 10-15 मिनट बाद पानी का टेम्परेचर कम होने लग जाएगा, तो फिर फिर से गर्म पानी डालना पड़ेगा। तो जैसा डॉक्टर ने बताया है वैसा नहीं हो पाएगा। तो मैं आपको मैट पे लेट करके पूरा अच्छे से आपको दिखाऊंगा लाइव प्रोसेस पे। तो आप इस वीडियो का वेट करिएगा, मैं एक दो तीन दिन में ये वीडियो लेकर के आऊँगा और इससे क्या बेनिफिट होते हैं और क्या फ़ायदा होते हैं, क्या इससे यूरिन बढ़ता है, क्या इससे वेट कम होता है, क्या इससे किडनी पेशेंट को थोड़ा सा आराम मिलता है, तो ये सब मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा। और dip diet आपको परसों मिल जाएगी। dip diet में क्या-क्या diet डॉक्टर बताते हैं वो तो आपको पता ही है, लेकिन क्या dip diet काम करेगी इसके बारे में भी हम परसों बात करेंगे, तो अच्छे से मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। तो अभी जो का जो वीडियो है वो 12 13 15 मिनट के आसपास का हो गया है, तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाता है और इतना लंबा वीडियो फिर आप लोग भी नहीं देखते हैं, तो इसलिए उसको हम पार्ट वाइज लेकर के आएंगे और सारी चीज़ें मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। और ये वाटर टैंक वाला मैं लाइव करके दिखाऊंगा आपको, और dip diet आपको परसों वीडियो इसका मिल जाएगा dip diet के बारे में कि एक किडनी फेलियर पेशेंट के लिए क्या ये diet जो बता रहे हैं डॉक्टर, क्या उससे उसको रिलीफ आएगा। तो क्योंकि मैं भी एक किडनी फेलियर पेशेंट हूँ तो मैं आपको जो भी बताऊँगा वो सही बताऊँगा, इसमें कोई फ़ायदा या मेरा मुनाफा ऐसा कुछ भी नहीं छुपा हुआ है। तो प्लीज़ बने रहिएगा और वेट करिएगा दूसरे और तीसरे पार्ट का मैं जल्दी ही लेकर के आऊँगा। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।